क्या आपको पता है रिक्शा का आविष्कार कहाँ हुआ था? 19वीं शताब्दी के अंत में रिक्शा की उत्पत्ति का पता जापान लगाया है। पहला रिक्शा अठारह सौ उनहत्तर में जोनाथन गोबले नाम के एक अमेरिकी द्वारा डिजाइन किया गया था, जो जापान के लिए एक मिशनरी था। शुरुआती रिक्शा पूरी तरह से लकड़ी के बने होते थे और एक ही आदमी द्वारा खींचे जाते थे। रिक्शा का उपयोग पहले धनी और मध्यम वर्ग द्वारा किया जाता था, लेकिन जैसे जैसे वे अधिक सामान्य होते गए, उनका उपयोग सभी वर्गों के लोगों द्वारा किया जाने लगा। रिक्शा ने जापान में तेजी से लोकप्रियता हासिल की और जल्द ही अन्य एशियाई देशों में फैल गया। 19वीं सदी के अंत और 20वीं सदी की शुरुआत में रिक्शा का इस्तेमाल चीन, भारत और दक्षिण पूर्व एशिया में लोगों और सामान दोनों के लिए परिवहन के एक साधन के रूप में बड़े पैमाने पर किया जाता था।